बच्चों, आज हम इलेवेंथ का फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे और इस चैप्टर का नाम है physical world. Physical world chapter पूरा आपको समझने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है गैलीलियो गैली के बारे में। आपका बीसी से पहले आप बोल सकते हो, उससे पहले कोई भी आपका साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ। जो पहले साइंटिस्ट पैदा हुए उनका नाम था आर्किमिडीज, दूसरे थे आपके गैलीलियो गैली। तो उससे पहले क्या हुआ करता था, मतलब साइंस की डिस्कवरी कैसे हुआ करती थी? उससे पहले साइंस ये होती थी कि फिलॉसफी होती थी, मतलब कोई अपना ब्रह्मचारी है, कोई आयुर्वेदिक पढ़ रहे हैं, मतलब वो अपनी अपनी फिलॉसफी देते थे, कोई उसका प्रूफ नहीं होता था, बस वो अपनी कॉपीज़ में, बुक्स में लिखते जाते थे। कुरान, बाइबल, गीता, ये सब फिलॉसफी पे बेस्ड है, इनके ऊपर कोई प्रूफ एक्सपेरिमेंट नहीं है, मतलब कोई वेरिफिकेशन नहीं है इसके लिए। कुछ लोग बच्चे पूछते हैं सर ये सब चीज़ें दोबारा प्रूफ हम लोग क्यों कर रहे हैं, जो हमारी बाइबल गीता इन सब में लिखी हुई है उनको दोबारा क्यों बताया जा रहा है प्रूफ करके? एक्चुअली में साइंस का मतलब ही क्या है, वेरिफिकेशन। तो सबसे पहले जो ये दौर आया कि वेरिफिकेशन चीज़ों का होना चाहिए, ये आर्किमिडीज और गैलीलियो गैली के टाइम पे आया। ये थे आपके करीबन फोर्टीन्थ सेंचुरी के आसपास की बात है, जब गैलीलियो गैली ग्रीक में थे और वहाँ पर ये एज ए सलाहकार थे, मतलब वहाँ पे आप मान सकते हो कि एक मंत्री की तरह ही वहाँ पे थे, जो ये क्या करते थे कि कैसे युद्ध में क्या हमें करना चाहिए, कोई भी वॉर होगी तो उसमें क्या हमें मैनेजमेंट करना चाहिए, उस चीज़ के ऊपर थे। और आपको पता होगा कि गैलीलियो गैली की डिस्कवरी में बताया गया है कि उन्होंने टेलीस्कोप की डिस्कवरी की। तो सबसे पहले जब टेलीस्कोप बनाया गया तो उनका मोटिव ये नहीं था कि हम स्टार्स को या फिर हम सन को इनको देखेंगे, उनका मेन मोटिव था कि टेरेस्ट्रियल चीज़ों को देखेंगे, मतलब कि दूर से वॉर में भागते हुए जो आपके सोल्जर्स आ रहे हैं, जो आपकी आर्मी आ रही है, उनको देखने के लिए उन्होंने सबसे पहले टेलीस्कोप बनाया कि करीबन पाँच छः किलोमीटर पहले से ही हम उनको देख लें टेलीस्कोप से। तो टेलीस्कोप बनाने के पीछे एकदम सिंपल सा लॉजिक था, उन्होंने दो ग्लास लिए और दोनों ग्लास को इस तरीके से अरेंज किया कि दूर की चीज़ें बहुत आसानी से दिखाई दे। तो वहीं से आपका टेलीस्कोप की डिस्कवरी स्टार्ट की हुई। तो गैलीलियो गैली बहुत माइंडेड इंसान थे, उनका बहुत ज़्यादा हर चीज़ में उनकी सारे उनको वेद पता थे, सारी उनको लैंग्वेजेस पता थी, मतलब काफ़ी ज़्यादा नॉलेज वाले बंदे। तो उनकी स्टोरी से स्टार्ट करते हैं। तो उनकी स्टोरी में ये है कि उन्होंने जैसे ही टेलीस्कोप बनाया तो स्टार्टिंग में तो वो जब भी लड़ाई होती थी तो उसके अंदर मदद करते थे कि कैसे एक पर्टिकुलर आर्मी को आपको हराना है। पर अपने फ्री टाइम में जब मान लो नो वॉर सिचुएशन है, उस टाइम पे वो उस टेलीस्कोप का यूज़ बस जनरली ऐसे स्टार्स को और सन को देखने के लिए करते थे। तो हमारी गीता और जितने भी रिलीजियस बुक है उन सब के अंदर एक बात लिखी हुई है कि Earth is stationary, earth is stationary. मान लो कि ये आपकी अर्थ है, अर्थ आपकी स्टेशनरी है और ये आपका जो सन है, सन इसके अराउंड रोटेट करता है। इवन पूरा का पूरा यूनिवर्स अर्थ के अराउंड रोटेट करता है। ये सारी की सारी जितनी भी रिलीजियस बुक है उसमें ये बताया गया है कि अर्थ सेंटर है इस दुनिया का और बाकी सारी चीज़ें उसके अराउंड रोटेट करती है। और सारी, पहले तो आप जानते हो कि लोग बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे, इवन अंधविश्वास करते थे रिलीजियस बुक्स पे, क्योंकि कोई वेरिफिकेशन, कोई साइंटिफिक लॉजिक हुआ ही नहीं करता था। तो हुआ ये कि वो एक दिन अपना टेलीस्कोप से एमी स्टार्स को या फिर सन को ऑब्जर्व कर रहे थे। तब उन्होंने एक चीज़ देखी कि एक छोटा सा प्लेनेट है जिसका नाम मरकरी है, वो मरकरी रोटेट कर रहा है सन के अराउंड। तो उन्होंने एक चीज़ देखी कि यार सन स्टेशनरी है और एक छोटा सा रेड प्लेनेट जिसे हम बोलते हैं मरकरी, वो उसके अराउंड क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। तो उन्होंने ये चीज़ नोटिस की। तो उनके दिमाग में आया कि एक प्लेनेट है, ये सन के अराउंड रोटेट करता है और हमें तो ये पढ़ाया गया है कि इस दुनिया में हर चीज़ अर्थ के अराउंड रोटेट करती है, तो मरकरी तो अर्थ के अराउंड रोटेट नहीं कर रहा, ये सन के अराउंड रोटेट कर रहा है। तो उनको थोड़ा लॉजिक समझ में नहीं आया। तो उन्होंने क्या किया, एक कोशिश की एक्सपेरिमेंट करने की। ध्यान से उस एक्सपेरिमेंट को आप समझना। मान लो कि ये आपकी अर्थ है और ये आपका सन है। पहले हम पुरानी थ्योरी लेते हैं जिसके अकॉर्डिंग सन आपका रोटेट कर रहा है। तो मान लो अगर आपका सन रोटेट करेगा तो सन जहां जहां आपका आएगा, जिस डायरेक्शन में आएगा वहां डे होगा और उसकी बैक डायरेक्शन में आपकी नाइट होगी। बहुत सिंपल सी बात है, एक एक्सपेरिमेंट के अकॉर्डिंग देखो, ध्यान से देखो, यहां से अभी रोशनी आ रही है तो इधर डे होगा आपका, फिर यहां पर डे, ऐसे डे आपका चल रहा है। तो ये बहुत सही बता रहा है, ये हमारी 24 आवर्स को भी बहुत अच्छे से वेरीफाई कर रहा है कि हाँ, कि अर्थ सेंटर पे है और सन उसके अराउंड रोटेट कर रहा है। बट उन्होंने इसी एक्सपेरिमेंट को उल्टा किया। इस बार इन्होंने सन को बीचों बीच रखा, जो आपका दी सन है उसे बीचों बीच रखा, और इस बार अर्थ को अपनी एक्सिस पे भी रोटेट करवाया और सन के अराउंड भी रोटेट करवाया। अब देखो सन की धूप तो हर तरफ आएगी, तो मान लो कि अभी क्या है कि आपकी अर्थ यहाँ पे रोटेट कर रही है, तो अब आपकी अर्थ यहाँ देखो रोटेट कर रही है अपनी जगह पे और आगे भी बढ़ रही है। उससे क्या हो रहा है कि अर्थ का जो फेस, जो फेस मान लो ये वाला फेस है, अभी यहाँ है तो यहाँ पर डे होगा और उसके जैसे ये और रो-, आगे रोटेट करेगी अपना 24 आवर्स में, तो आप देखोगे कि इस तरफ डे हो जाएगा। तो डे और नाइट ऐसे भी वेरीफाई हो रही है। तो उन्होंने लॉजिक सोचा कि यार हो सकता है कि अर्थ जो है वो सन के अराउंड रोटेट कर रही हो और हम लोग गलत पढ़ रहे हो। तो वो यहीं पे नहीं रुके, उन्होंने कुछ और सोचा कि वेदर्स कैसे होते हैं, कैसे सर्दी और कैसे गर्मी होती है। तो उन्होंने देखा कि जब सन से अर्थ दूर होती है थोड़ी सी, तो आप देखते हो उस टाइम पे आपकी विंटर्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और जैसे जैसे सन के वो पास आती है तो हो सकता है कि समर्स आ जाएं। तो उन्होंने और थोड़ा सोचा इस चीज़ को लेके। तो सबसे पहले Scientific method जो होते हैं, इस चैप्टर का सबसे पहला टॉपिक आपकी है कि जो हमारी साइंस है उसका मीनिंग क्या है। पहले मैं आपको वो नहीं बता रहा, पहले मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे कौन से स्टेप हैं जिससे हम इस दुनिया में पता कर सकते हैं कि कोई चीज इस दुनिया में प्रूफ, प्रूवन है कि नहीं है। तो सबसे पहले जो मेन होता है वो होता है स्टेप, वो होता है ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन सबसे पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप आपके कंट्रोल एक्सपेरिमेंट, कंट्रोल्ड एक्सपेरिमेंट। तीसरा आपका स्टेप है क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव रीजनिंग। अब देखो, गैलीलियो गैली ने इन दोनों स्टेप को तो बहुत अच्छे से फॉलो किया। ऑब्जर्वेशन, पहले उन्होंने टेलीस्कोप से ऑब्जर्व किया, फिर उन्होंने कंट्रोल एक्सपेरिमेंट किया, जो मैं आपको बता रहा था ये वाला एक्सपेरिमेंट, ये उन्होंने अपने लैब में एक नॉर्मल से बल्ब से कर लिया ये एक्सपेरिमेंट, क्योंकि उन्होंने सेल की जगह बल्ब पे बल्ब रखा और यहां पर ऐसे ही एक बॉल रखी। फिर उन्होंने तीसरा स्टेप सबसे ज्यादा अच्छे से किया, वो था quantitative and qualitative reasoning. Quantitative and qualitative reasoning क्या होती है? क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव रीजनिंग, देखो उन्होंने लॉजिक लगाया, इस केस के अंदर हम लॉजिक लगाते हैं, इस बार हम कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करते, हम एक लॉजिक लगाते हैं। उन्होंने सबसे पहले 24 आवर्स का कॉन्सेप्ट बनाया और ये उसकी क्वांटिटेटिव है। क्वांटिटेटिव का मतलब होता है कोई भी चीज जिसको हम मैथ्स के फॉर्मूलों से मेजर कर सके। तो उन्होंने 24 आवर्स का कॉन्सेप्ट एक बताया। तो क्वांटिटी हो गई, क्वांटिटी मींस कितनी कोई वैल्यू, तो 24 आवर यहां पर एक वैल्यू है। और क्वालिटी क्या बताई अर्थ की, अर्थ की उन्होंने क्वालिटी बताई, वो है रोटेशन। रोटेशन क्वालिटी होती है आपका रोटेशनल मोशन। तो याद रखना क्वांटिटी जो है वो मतलब एक वैल्यू हो गई और क्वालिटी हो गई वो आपका हो गया रोटेशनल मोशन। तो अर्थ की एक्सपेरिमेंट में पहला उन्होंने ऑब्जर्व किया कि अर्थ रोटेट कर रही है, दूसरा उन्होंने देखा कि अर्थ में डे और नाइट कैसे हो रहा है, फिर उन्होंने क्वांटिटी लगाई 24 आवर की और एक रोटेशनल मोशन की। चौथा स्टेप बहुत ही ज्यादा जो मेन होता है, किसी भी आप एक्सपेरिमेंट को जब वेरीफाई करवाना चाहते हो तो उसके लिए होता है कुछ मैथमेटिकल मॉडलिंग।
इसके अंदर ये नहीं है कि आप मैथ्स की बुक ले लो अपने हाथ में और मॉडलिंग पे निकल जाओ, नहीं। मैथमेटिकल मॉडलिंग का मीनिंग यहाँ पर है कि जो भी आप बता रहे हो उन सबका एक फॉर्मूला दो, उस सबका आप एक कहीं ना कहीं इन सब का एक रिलेशन बनाओ। रिलेशन का मतलब होता है कि 24 आवर्स का सीजन्स के साथ और डे के साथ क्या कॉम्बिनेशन है, उसका फॉर्मूला क्या होगा, टाइम का फॉर्मूला क्या होगा, और वहीं से टाइम का फॉर्मूला बनाया भी। टाइम का फॉर्मूला उन्होंने बताया था टू पाई आर अपॉन में velocity of earth. Basically time कैसे निकालते हैं हम, टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, और वही उन्होंने किया। डिस्टेंस को उन्होंने टू पाई आर लिया, टू पाई आर आप, आप जानते हो बेसिकली पेरीमीटर, और v यहां पर जो है वो आपका स्पीड को शो करता है। तो ये उन्होंने फॉर्मूला दिया, this is called mathematical modelling, चीजों को आपस में लिंक करना। और पांचवी चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है प्रिडिक्शन। प्रिडिक्शन अब क्या होता है, जब भी कोई साइंटिस्ट कोई भी थ्योरी पेश करता है तो उसे फ्यूचर के लिए भी इस थ्योरी से होने वाले इफेक्ट बताने पड़ते हैं, फ्यूचर में भी होने वाले इफेक्ट बताने पड़ते हैं कि इससे क्या-क्या हो सकता है। देखो, इससे पहले पता है लोग कोई भी एक्लिप्स के बारे में नहीं जानते थे जब तक गैलीलियो गैली ने नहीं बताया कि एक्लिप्स क्या होता है, मतलब कि जो सूर्य ग्रहण है और चंद्र ग्रहण है। आज भी हमारे देश में कितना ज़्यादा उनके ऊपर लेते हैं, अंधविश्वास होता है कि यार ये हो रहा है इसका मतलब अर्थ भगवान नाराज़ हैं, उस दिन पूजा करो उनकी। पर एक्चुअली में एक सिंपल सा उन्होंने लॉजिक बताया कि जब अर्थ और सन के बीच में कोई और प्लेनेट आ जाता है, जब अर्थ और सन के बीच में कोई और प्लेनेट आता है तब एक्लिप्स होता है। ये नहीं है कि कोई सन को बुझाने की कोशिश कर रहा है, सन से हम, सन हमसे खफा है, ऐसा कुछ नहीं है। तो उन्होंने प्रिडिक्शन भी की कि इतने साल बाद एक्लिप्स आएगा और ये क्यों आएगा उसका रीजन भी उन्होंने बताया। तो इसका मतलब जब कोई साइंटिस्ट बन जाता है तो वो प्रेजेंट के बारे में तो बताता ही है और फ्यूचर के बारे में भी बताता है। और पांचवी चीज, जब वो ये सारी चीजें कर देता है तो जो उससे ऊपर जो उसके हेड होते हैं जिनकी वो सुनता है, वो क्या करते हैं, या तो उसे वेरीफाई करते हैं या फिर उसे फॉल्सिफाई करते हैं। वेरिफिकेशन या फॉल्सिफिकेशन। अब देखो गैलीलियो गैलीली के ये पांच स्टेप तो बहुत अच्छे रहे, उन्होंने पांच स्टेप पे खूब मेहनत की, पर जब अब देखो उस टाइम पे कोई और साइंटिस्ट था नहीं, तो ये पूरी की पूरी थ्योरी लेके वो अपने राजा के पास पहुंचे। अब हुआ क्या कि राजा तो खुद बहुत ज़्यादा रिलीजियस चीज़ों पे मानता था, मतलब वो बहुत ज़्यादा रिलीजियस पर्सन था, तो उसने क्या कर दिया, वहीं पे भरी सभा में गैलीलियो गैली की बहुत ज़्यादा तौहीन की और दूसरा उसने उस पूरी थ्योरी को फॉल्सिफाई कर दिया, पूरी की पूरी थ्योरी को नकार दिया, इसलिए नकार दिया क्योंकि उसको खुद को रीजन नहीं पता था, वो सोच ही नहीं पाया कि इतनी सब चीज़ें हो सकती है। उसने बोला कि जो चीज़ें रिलीजियस बुक में लिखी हुई है वो कैसे गलत हो सकती है कि सन जो है वो अर्थ के अराउंड रोटेट करता है तो अर्थ के अराउंड ही रोटेट करता है, अर्थ सन के अराउंड क्यों रोटेट करेगी। वहीं पे वो फॉल्सिफाई हो गए और उन्हें करीबन 10 साल की इम्प्रिजनमेंट मिली, मतलब उनको जेल में डाल दिया गया। पर वो रुके नहीं, उन्होंने और भी अच्छी स्टडी की और सारी चीज़ें वहाँ पे वॉल्स पे लिखते गए। आज भी उनकी प्रिजनमेंट मौजूद है, वहाँ पे लोग जाते हैं, विजिट करते हैं और देखते हैं उनकी सारी थ्योरीज को। और बाद में इस थ्योरी को आगे जाके केपलर ने बढ़ाया काफ़ी सालों बाद। पर ये मैं आपको बता रहा हूँ छह स्टेप सबसे पहले उन्होंने किए। इन छह स्टेप को हम एक नाम देते हैं, इन, इनका नाम होता है steps for scientific methods. Steps for scientific method. कि अगर आपको साइंटिफिकली कोई भी चीज प्रूव करनी है तो आपको ये छह स्टेप करने पड़ेंगे। यही आपका चैप्टर आपको बताता है कि physical world में आपको इन छह स्टेप से गुजरना पड़ेगा। अब आते हैं हम जो पहला टॉपिक था, मतलब कि साइंस क्या है। साइंस जो ये सारी चीजें ना उन सबको मिला दो तो आपको पता लगेगा कि साइंस जस्ट क्या है। जो भी हमारे यूनिवर्स में जितनी भी चीजें हैं उन सबकी नॉलेज है। मैंने एक वीडियो भी बना रखी है व्हाट इज साइंस, उसका आई बटन पे मैं आपको लिंक दूंगा, आप वो भी देख सकते हो। उसके अंदर मैंने शॉर्ट में छोटा-छोटा बताया है कि साइंस क्या है। उसके अंदर मैंने साइंस बताया है कि साइंस कौन है, के ओ एन, कौन मतलब के मीन्स नॉलेज ऑफ नेचर, और नेचर में तो आप जहां तक देख सकते हो वो नेचर के अंदर आ सकता है। और सिर्फ आंखों से ही नहीं, टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप, जितना आप माइक्रोस्कोपिक जा सकते हो और मैक्रोस्कोपिक जा सकते हो। माइक्रोस्कोपिक आप जानते हो क्या होगा, बहुत ही छोटी चीज, और मैक्रोस्कोपिक होगा बहुत ही बड़ी बड़ी चीज है। तो याद रखना कि साइंस जो है कि जितनी भी नेचर में नॉलेज है वो आपकी सब कुछ आएगी साइंस के अंदर। और साइंस का जो ग्रीक वर्ड है वो होता है साइंटिया, और उस वर्ड से बाद में जाके बनी साइंस। और हमारे बेसिकली संस्कृत में भी बहुत पहले से ही विज्ञाना, विज्ञान बोलते हैं हम लोग, तो उसका मीनिंग भी है नेचर, विज्ञान का मीनिंग भी है आपका पूरा का पूरा नेचर। तो ये आपका सारे के सारे मेथड उसी सिर्फ साइंस के नेचर के अंदर जितने भी लॉज हैं उनको प्रूफ करने के लिए लगते हैं। आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा कि ये आपके सारे छोटे-छोटे प्रोसेस हैं जिनसे आपकी साइंस बनी है। अब जो हमारा मेन मोटिव है वो है physics. चैप्टर का नाम है physical world, तो इसमें physics से रिलेटेड हम क्या पढ़ सकते हैं। तो एक बार मैं आपको एक साइंटिस्ट न्यूटन के बारे में बता देता हूं कि उन्होंने भी इस छह स्टेप का यूज किया और वो वेरीफाई हुए। तो उनका मैं आपको एक बता दूं कि उन्होंने सबसे पहले ऑब्जर्वेशन की, आप जानते ही हो वो जो एप्पल गिरा था, बहुत लोगों ने एक स्टोरी बना रखी है कि एप्पल जो है वो का पेड़ से नीचे उन पे गिरा, तो ये उनकी ऑब्जर्वेशन थी। उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया कि हर चीज़ नीचे गिरती है और कोई ना कोई चीज़ है, कोई ना कोई फोर्स है जो यहाँ नीचे मौजूद है। उन्हें नहीं पता था कि ग्रेविटेशनल फोर्स है, पर उन्हें पता था कि ये ग्रेविटी, ये अर्थ कुछ ना कुछ तो कर रही है। तीसरा, उन्होंने बहुत सारे फॉर्मूले बताए, F equal to M G, mass into gravity. तो ये उनका क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव रीजनिंग बताई उन्होंने। मैथमेटिकल मॉडलिंग में उन्होंने बहुत सारे फॉर्मूले दिए। प्रिडिक्शन में उन्होंने ये तक प्रिडिक्ट किया था कि मून जो है वो कैसे टाइड्स पे फोर्स लगाता है, कैसे मून्स की ग्रेविटी टाइड्स को खींचती है, और आखिरी में जाके वो वेरीफाई हुए। और आज हम इतनी ज़्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में पढ़ते हैं, आप जानते ही हो। और अब एक साल पहले की बात है, उनकी एक नए साइंटिस्ट ने उनकी पूरी की पूरी थ्योरी को फॉल्सिफाई कर दिया और उनसे भी बेटर एक थ्योरी लाए जो कि अब बच्चों की बुक्स में आने वाली है, जो है फील्ड थ्योरी, कि जो अर्थ है उसमें से एक वेव निकलती है जो कि किसी ने नहीं बताया था। तो आप ये मत समझना कि साइंस रुक जाती है, कोई भी कोई एक्सपेरिमेंट करता है और वो अगर वेरीफाई हो जाता है तो वो बाद में फॉल्सिफाई नहीं हो सकता, बाद में जाके भी कोई नई थ्योरी आके उसको क्या कर देती है, उसको फॉल्सिफाई कर सकती है। तो ये आपको मैंने शॉर्ट में बताया न्यूटन के बारे में। अब हम आएंगे physics के ऊपर कि physics क्या है और physics का वर्ड कहां से है। सेम, ये ग्रीक वाले थोड़े ज्यादा स्मार्ट होते हैं, यहां से आया है ये physics का वर्ड भी, जिसका नाम है फ्यूजेस। अब ये फ्यूजेस वर्ड है, इसका मतलब होता है वर्ड फिनोमेना, ठीक है। और physics जो है, ठीक है, ये बिल्कुल आपका रिलेट करता है, इसका एक्यूरेट मीनिंग ही हो गया नेचर, नेचुरल, या आप बोल सकते हो नेचुरल फिनोमेनास। तो जितने भी नेचुरल फिनोमेना है वो physics के अंदर आते हैं। अब क्या क्या है नेचुरल फिनोमेना? आप सुबह जब उठते हो ना, तो जब आपकी आंख खुलती है तो आपकी आंखों में जो लाइट आती है, जिस वजह से आपका रेटिना पूरा काम करता है, हर सेल आपका काम करता है, वो सारी वहीं से physics स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले लाइट को बहुत ज़्यादा physics आपका मानता है। फिर केमिस्ट्री में जितने भी मैटर है उनके अंदर वो जो इलेक्ट्रॉन मोशन करता है, कैसे न्यूक्लियर फोर्स काम करती है, वहां पर भी physics है, ठीक है। अभी जिस हम कैमरे में शूट कर रहे हैं, ठीक है, इसकी रिजॉल्विंग पावर है, इसके अंदर एक लेंस है, वो भी क्या है आपका कहीं ना कहीं नेचुरल फिनोमेना है। अब ये जो मैं मार्कर, जिस मार्कर से लिख रहा हूं ना, अब देखो इस मार्कर के ऊपर मैं अगर चौक चलाऊंगा, व्हाइट बोर्ड के अंदर यहां मैं चौक चलाऊंगा तो चौक इसके ऊपर नहीं चलेगी, पर ये वाली इंक है वो इस पर चल पा रही है। इसका मतलब चौक और ये व्हाइट बोर्ड दोनों आपस में अट्रैक्ट नहीं होते, दोनों के मॉलिक्यूल आपस में अट्रैक्ट नहीं होते, ठीक है। इसे बोलते हैं चार्ज वाली फोर्स। और व्हाइट बोर्ड और इसके पार्टिकल्स आपस में अट्रैक्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो इससे हमें पता लगता है कि बहुत हर जगह ही फिजिक्स है। बायोलॉजी की स्टार्टिंग जब हुई थी ना, तो वो भी स्टार्टिंग में पूरा फिजिक्स से उसको बताया गया था, फिर वो अलग अलग फील्ड बन गई, फिर केमिस्ट्री एक अलग फील्ड बन गई। पर मैं आपको स्टार्टिंग में बताता हूँ कि साइंस में जब सबसे पहला आर्किमिडीज और गैलीलियो गैलीली ने कदम रखा तो फिजिक्स से स्टार्टिंग हुई। और physical world का मतलब यह है कि पूरा जो ये वर्ल्ड है ये फिजिक्स के ऊपर ही काम करता है। तो इसके अंदर जितने भी फिनोमिना है वो हम फिजिक्स के अंदर पढ़ने वाले हैं। ये आपको एक इंट्रोडक्शन बताता है ये चैप्टर, फर्स्ट चैप्टर के कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिजिक्स का। दूसरा, अब आपको स्कूल वाले टीचर बोलेंगे इस चैप्टर को मत पढ़ो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें कुछ न्यूमेरिकल नहीं है, इसमें कुछ काम का नहीं है। बट आपको मैं बता दूं फर्स्ट टर्म के अंदर आपको दो क्वेश्चन इससे एमसीक्यू मिलेंगे, फिर आपको मिड टर्म के अंदर दो क्वेश्चन मिलेंगे, फिर यूटी में आपको दो मिल सकते हैं और दो क्वेश्चन फाइनल में एक एक नंबर एक एक नंबर के। तो टीचर कहते हैं दो नंबर का है, पर एक्चुअली में वो क्वेश्चन दो दो जो नंबर के हैं वो सेम नहीं आने वाले। जो फर्स्ट टर्म में आने वाले हैं वो यूटी में नहीं आने वाले, और जो आपके मिड टर्म में और फाइनल्स में आएंगे, जो प्री बोर्ड में आएंगे और जो जेईई मेंस में आएंगे, वो सारे क्वेश्चन अगर मिला ले तो टोटल दस क्वेश्चन होते हैं, और उन दस क्वेश्चन वो सारे सेम तो नहीं आने वाले हैं। तो यही चैप्टर टीचर बोलेंगे दो नंबर का है छोड़ दो, बट एक्चुअली में ये क्वेश्चन, ये जो चैप्टर है, ये इसमें से आपको अलग-अलग टाइम पे दो दो क्वेश्चन मिलेंगे, तो आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे और ये कोई चैप्टर दस नंबर का है। और सोचो दो क्वेश्चन अगर आपके जेईई मेन में आ गए वो तो चार नंबर के होते हैं, तो आपको आठ नंबर इस चैप्टर से मिल सकते हैं। इसलिए हम इसका एक नेक्स्ट पार्ट बनाएंगे और नेक्स्ट पार्ट के बाद आपको मैं बीस ऐसे एमसीक्यूज करवाने वाला हूं जिसके अंदर आप ये जानोगे कि इस चैप्टर में भी बहुत कुछ है और बहुत ज़्यादा माइंड लगाने के लिए।
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.